श्री संजे सिंग सर आपने आज मुझे इस भाव काउसर पर अपनी बात कहने का मौका दिया सर जब मैं सदन में आया तो विपक्ष में होने के नाते कई बार अपने मुद्दों को लेके आपकी आपके गुसे आपकी नाराजगी का सामना भी करना पड़ा लेकिन मैं आज पूरे देश को इस सदन से कहना चाहता हूँ कि मैं ऐसा सौभागिसाली सांसद हूँ जिसको सबसे अधिक प्यार आपका मिला है सबसे अधिक गाइडन्स आपकी मिली है सबसे अधिक समझाने का काम इस चेयर से हटने के बाद आपने किया जब भी कभी चैमबर में गया आप एक अलग इंसान थे घर पे गया एक अलग इंसान थे चेयर पे आपने हमेशा समझाने का काम किया कि सदन के मर्यादा के हिसाब से चलो मुझसे इन सारे चार वर्सों में कभी भी कोई भूल कोई गलती हुई हो सर मैं उसके लिए आपसे माफी चाहता हूँ हाँ जोड़कर माफी चाहता हूँ और उसमें कुछ भी व्यक्तिगत नहीं था सर उसमें जो कुछ भी था कभी देश के किसी मुद्दे पर कभी जनता के किसी मुद्दे पर जो भी मुझसे गलती हुई मैं उसके लिए छमाप राती हूँ आपका एक वाक्या आपने इसी चेयर से बैठके कहा था ये हाउस ये राज्यसभा का सदन उसी का प्रत्नित तो करता है और आपने उस भावना को हमेशा इस सदन में जीवित रखा और आपके वो वाक्य थे विविदिता में एकता भारत की विशेस्ता आपने सारी भासाओं में यहाँ तक की जो हमारी अस्थाने भासाएं थी उसमें भी हमें सदन में बोलने की अनुमती दी ये आपकी एक वैचारिक सोच का प्रतीक है सर और इसके लिए हम सब आपके बहुत बहुत आभारी है सर आप हो सकता है इस चेयर पे आगे हम लों को न दिखें लेकिन मैं एक बार जरूर आपसे रिक्वेस्ट करूँगा जैसे प्यार से भोजन के लिए हम लों को बुलाते थे ये सिलसिला रुकना नहीं चाहिए जब भी दिल्ली आप आएं दिल्ली का सांसद होने के नाते हम चाहेंगे उसकी सूचना हमें मिले और हम सारे लोग आपके साथ बैठें आपसे हमेशा सीखते रहें बहुत-बहुत आभार आमादभी पार्टी की ओर से अदविंत केजरीवाल जी की ओर से और सदन के हमारे सबी सांसदों की ओर से आपके उज्वल हमिस्री की प्रभू से धेर सारी सुपकामनाय करता हूँ सर बहुत-बहुत धन्यवारे